तो वक्त हो चुका है आज की 25 महतपुर बड़ी खबरों का आईए जानते है देश और दुनिया की और उत्तर प्रदेश की 25 महतपुर बड़ी खबरे दोस्तों कई खास कबर है जिससे आपको फायदा मिलेगा दिल्ली में सी सोधिया का पैदल मार्च सुरू हो चुका है इसक काता के आरची कर मेडिकल कॉलेज में ट्रेनी डॉक्टर की रेप के बाद हत्या के विदोद में प्रदर्शन लगातार तीज होता चारा है वह अकलेस से मिला लखनो बैड टच का आरोपी बोला यादो होने के नाते फसाया गया सपात दक्ष ने कहा तजवीर छापने वाल सपाकारियाले पहुंचा और अकलेस यादों को पूरे मामले की जानकारी दी है करीब 6 दिन जेल में रहने के बाद वहाल ही में जमानत पर छूटा है अकलेस यादों ने कहा घटना में जो लड़के पकड़े गए और जिसका विदान सबा में नाम लिया गया है वो मिलने आ सोला आरोपिय में पवन यादों मुहमत अरबाज का सियम योगी ने नाम लिया था मुक्यमंत्री ने तल खंदाज में कहा था कि इस घटना के आप राधियों के लिए सद्भावना ट्रेन नहीं बलके बुलट ट्रेन चलेगी वाई राहुल गांदी की नागरिक्ता रद करने की मांग को लेकर दिल्ली हाइकोर्ट पहुच गए सुब्रहन्यम स्वामी अगले हपते हो सकती है सुनवाई पूरु राजसबा सांसा सुबरहनियम स्वामी ने नेता प्रतिपक्ष राहुल गांदी की भारती नागरिक्ता पर आपती जताई है और दिल्ली हाई कोर्ट का रुख किया है उन्होंने राहुल गांधी की नागरिक्ता रद्द करने की मांग की है जिहां पूरू राजसभा सांसा सुबरहनयम सौमी ने दिल्ली हाई कोर्ट में याजका दाखिल कर दी है जिहां सुबरहनेम स्वामी ने कहा है कि राहुल गानी ने ब्रीटेन की नागरिक्ता ले रखी है तो दो घंटे पहले पहुचना होगा परिशा केंदर पर केवल पेन लेकर जाईएगा अब भ्यरतियों के लिए जारी हुआ है गाइडलाइन पहचान पत्र या डियल पास्पोर्ड लेकर जाना होगा ध्यान रहे कि इसके अलावा आपको कुछ भी ले जाने की इजाज़त नहीं होगी तो यूपी में प्रॉपर्टी खरीदने वालों को लगा जटका सर्कल रेट बढ़ने से आसियाना बसाना पड़ेगा महेंगा हर किसी के सपना होता है कि उसके पास अपना एक आसियाना हो लेकिन बर्ती प्रॉपर्टी की केमितों के कारण आम आदमी के लिए सहर में घर बसाना अब और कठिन हो गया है जिले में सर्कल रेट 10-15% तक बढ़ने के बाद अब यह और मुस्किल हो गया है जी हाँ दोस्तों इस साल भी प्रसासन ने सर्कल रेट बढ़ाने की तैयारी सुरू कर दी है जीले के तहसीलों में सर्वे सुरू हो चुका है और तहसीलों से नए रेट प्रस्ताओ मांगे गए है तो विधर कुले के बढ़ा बडेट आ गया है 25 जीलों में गरत चमक के साथ बारिस होगी जीलों में काफी जादा गिराव टाएगी इन जीलों में बारिस का अलर्ट है आप अपने जीले का नाम देख सकते हैं आकरा, मतुरा, अयुद्या, लखनो, चित्रकूट ऐसे तमाम जीले हैं पिली भी, सीतापूर, लकिम पुर्खिरी, सभी जुगों पर भीसन बारिस का अलर्ट जारी हुआ है 22 अगस तक ऐसे ही वर्सा का दोर जारी रहेगा इस भी सभी वंदे भारत ट्रेनों में अब ये बड़ा बदलाव करने जा रहा है इससे यात्रियों का काफी हद तक सफर सुरक्षित हो सकेगा इस कड़ी में ट्रेन हास्तों को रोकने के लिए कवच 3.2 की जगा पर कवच 4.0 अप्रूब हो चुका है अब रेलवे ट्रेनों, स्टेस्नों और ट्रैक पर कवच 4.0 लगाया जा रहा है तो मुक्य संबानी ने चला नया दाओ, फ्री में वाइफाई लगवाया जाएगा जी आप भी असनल एर टेलर वोडा की भी चिंता बढ़ गई है जी उन्हें अपने यूजर को कई दमदार ओफर दिये है लेकिन अब आप फ्री में वाइफाई इंस्टॉर करवा सकते हैं आप भी इन नया ओफर के बारे में जान लीजे क्योंकि पहली बार कंपनी की तरफ से कुछ ऐसे ही ओफर आए है यूबी में दो दिन तक फ्री रहेगी बस येवाई छे दिन तक चलाई जाएंगी तीन हजार से जादा बसे उत्तेपरतिस सरकार ने दो दिनों तक उन्नी सो बीस अगस को सरकारी बस येवाई फ्री चलाने का आदेश दिया है इसका फैसला हो चुका है हालकि इसका लाब सभी को नहीं मिलेगा केवल महिलाओं को बेटियों को बहुओं को मिलेगा रक्षबंदन को लेकर यूबी के परिवहन विभागने लोगों को यातायाज सुगम बनाने के लिए तीरजार अत्रिक्द बसे चलाने का फैसला भी किया है इस दोरान 1920 अगस्त को महिला यात्री निसुल के यात्रा बसों में कर सकेंगी तो रक्षबंदन के दिन 450 रुपए वाला गैस सिलेंडर या भी 15 रुपए नगत मिल सकता है रक्षबंदन से पहले सरकार बड़ा ऐलान कर सकती है महिलाओं को फाइदा मिल सकता है दरसल मध्य परदेश की मोहन यादो सरकार ने इस बार रक्षबंदन के तेवहार में राजे की महिलाओं को बड़ा तोफ़ा देने की तैयारी कर ली है डबल इंजन सरकार की तरप से इस बार मध्य परदेश की महिलाओं को डबल फाइदा मिलेगा दोस्तो भाई बहन के त्यवहार रक्षा बंदन आने में बस कुछ ही दिन बाकी है पिछले साल रक्षा बंदन के मौके पर प्रधारमंती मोधी ने गैस सिलेंडर की कीमत 200 रुपए कम कर दी थी अब आपको बताते चले इस बार भी रक्षा बंदन में बड़े ऐलान हो सकते है महिलाओं के लिए बड़े ऐलान होंगे जिहां मौकेमंती योगी आदेतनाद ने रक्षा बंदन के दिन बस में महिलाओं को मुफ्त सफर करने की सौगात दे दी है महिमत देपर्दिस सरकार ने LPG सिलेंडर से जुड़ा भी बड़ा ऐलान किया है लेकिन आप बताते चले कि योगी आदेतनाद सरकार भी फ्री गैस सिलेंडर दे रही है और उज्जला गैस सिलेंडर धारकों को ये लाब मिल रहा है तो आप चाहे तो अगस्त के बाद सितंबर महिना जैसे सुरू होगा फ्री गैस सिलेंडर का लाब ले पाएंगे उज्जला धारकों को फ्री में गैस सिलेंडर मिलेगा और ये सितंबर और अक्टूबर महिने के लिए होगा दो महिनों में आप किसी भी समय पल ले सकते हैं यानि योगी आदे तिनात ने भी फ्री गैसलेंडर का ऐलान कर दिया है अब पियम मोधी के तरब से या फिर योगी सरका के तरब से जो बड़े ऐलान होने वाले हैं वो लाडली बहन का हो सकता है जी हां कई राज्ये इस प्रकार के लाप दे रहे हैं 1250 रुपए, 1000 रुपए, 1500 रुपए कई राज्ये कई तरह के लाप दे रहे हैं इस बार ऐलान योगी सरका की तरब से हो सकता है तो जम्मू कस्मीर में 18, 25 सितंबर और 1 अक्टूबर को वोटिंग होगी हर्याणा की सबी सीटों पर 1 अक्टूबर को वोटिंग होगा नतीजे 4 अक्टूबर को आएंगे चुनाओ आयोग ने सुक्रवा 16 गस्त को जम्मू कस्मीर हर्याणा के विधान समा चुनाओ का एलान कर दिया है जम्मू कस्मीर में 3 फेज 18 और 25 सितंबर और 1 अक्टूबर को वोट डाले जाएंगे हर्याणा में 1 फेज 1 अक्टूबर को मत्दान होगा दोनों राजियों में नतीजे 4 अक्टूबर को आएंगे तो लखनों में मेडिकल कॉलेज के OPD बंद हो चुके है डॉक्टर नहीं होने से 1000 ऑपरेशन की डेट टल चुकी है 400 किलोमीटर दूरी से आए मरीज इस्ट्रेचर पर पड़े है जीहा दोस्तों लखनों में रेजिडेंट डॉक्टर का प्रदर्सन 4 दिन भी जारी है इसके चलते राजधानी के सभी मेडिकल कॉलेज में तकरीबन इलाज ठप है डॉक्टर कैमपर्स में प्रोटेश्ट कर रहे हैं तो मरीज इस्ट्रेचर पर इलाज का इंतजार कर रहे है ओमस भरी गर्मे में परजनों के पसीने छूट रहे हैं गोंडा से आए एक 84 साल के मरीज का ओपरेशन भी हर्ताल की वज़ा से नहीं हो सका कई मेडिकल कॉलेज में 90 फिजदी काम ठप हो चुका है बलरामपूर अस्पताल में डॉक्टर नहीं होने के चलते सुबा ओपीडी में काम काचपुरी तरह से ठप हो गया हर्ताल के चरते करीब 1000 ऑपरेशन की डेट टल चुकी है पांच बजे साम को करीब 2000 डॉक्टर लखनोव के 1094 है पैंडल मार्च निकालेंगी डिप्टी सीयम और हेल्थ मिनिश्टर ब्रिजेज पाठक ने लोहिया संस्थान पहुच का प्रदर्सन कर रहे डॉक्टरों से मुलाकात की है डॉक्टरों ने उन्हें ग्यापन भी सोपा है तो अकलेस से पावन यादो की मुलाकात पा लखनोव पुलिस बोली कि चल रही है जाच क्लीन चेट नहीं मिला है तीन केस इन पर दर्च है लखनोव 31 जुलाई को बारिस में बैट टच के मामले में गोमती नगर पुलिस की करवाई पर सवाल उठ रहे है इस मामले में जेल गए पावन यादो ने अकलेस यादो से मुलाकात की है और कहा मैं चाय पी रहा था पुलिस मुझे उठा कर ले गई तो अखले से आदों से पौने आदों की मुलाकात पर लखनोव पुलिस ने भी अब जवाब दे दिया है कहा कि जाच चल रही है क्लीन चीट नहीं मिला तीन केस दर्ज है सौ साल पुरानी लखनोव मेल फिर से चार बाग से चलेगी यात्रियों को परिशानी ना हो इसलिए ट्रेन को 10 मिनट तक इस टेशन पर रोक कर चलाए गया जिसने अगर कोई पैसंजर देरी से आया हो तो आभी ट्रेन पकर सके कोलकता रेब मंडर केस में पूर प्रिंस्पल सी बियाई हिरासत में केंदर का सरकारी अस्पतालों को निर्देश हिल्थ वर्कर पर हमला हो तो 6 घंटे में FIR कराई जाए यानी केंदर सरकारी बड़ा फैसला कर लिया है लेकिन ये हर किसी के लिए फैसला होना चाहिए कीमत में एक बार फिर से गिरावाट देखने को मिली है IBJ1 रिपोर्ट कंसार सुकरुवार को 10 ग्राम 24 करेट का सोना 403 उपए घट गया 70,390 पे पहुंचा है आप चाहे तो खरीदारी कर सकते हैं रक्षा बंदर का फेश्टिवल आ रहा है लेकिन चांदी की कीमत बढ़ी है 7500 के करीब 11655 का मिलेगा बाकी आप कैरेट के हिसाब से सोने चांदी की कीमत देख सकते हैं लखनों में पकड़े गए आक्सी टोसिन इंजेक्शन के तसकर 1,37 लाग से जादा इंजेक्शन सप्लाई करने जा रहे थे दूद बढ़ाने के लिए गाए भैसों को लगाया जाता है UPSTF ने आक्सी टोसिन इंजेक्शन की तसकरी करने वाले दो तसकरों को गिरबतार किया है आरोपी लखनों में इसकार्पियों से इंजेक्शन की सप्लाई करने जा रहे थे तब ही HDF ने पकड़ लिया तसकरों ने बताया कि लखनों के आसपास के जिलों में आवायत इंजेक्शन की सप्लाई करते हैं वह लखनों में बुजूर्गों दिव्यांगों के लिए फ्री इरिक्सा चलेगा एक कॉल पर मदद करने पहुंसते हैं सुनील जिहां सुनील का ये काम है दिव्यांगों को दर्द देखकर सुरू किसेवा यह कोई सरकारी सेवा नहीं है बलकि एक व्यक्ति ने सुरू किया है बस से एक व्यक्ति को बोरी लेकर उतर रहा था अचानक वह नीचे गर गया जिससे उसे चोट लग गई पास जाकर देखा तो वह दोरों पैर उसे दिव्यांग था उसकी मदद की तो उसने गले से लगा कर खूब आसिरवाद दिया वह लड़का आईयस की तयारी कर रहा था सबसे कथिल लड़ाई लड़ रहे हैं साम को पैदल मार्च करेंगे पूरो डिप्टी सिए मनीच सिसोधिय ने सियम केजरी वाल को जन्म दिन की बधाई दी और एक पोश्ट में लिखा कि देश में चल रही ताना साही के खिला सबसे कथिल लड़ाई लड़ने जा रहा हू प्रियमित्र राजनीति गुरु को जन्म दिन की हारधिक सुपकामना है वह अधर राम मंदिर में लगाए जाएंगे तीन रोबोट कैमरे यहां देख सकेंगे राम लला की सभी आर्थी का लाइब प्रसारण दोस्तों अब राम मंदिर के अंदर तीन रोबोट कैमरे लगाए जाएंगे राम लला की प्रदिदिन प्राता 6 बजी होने वाले स्रिंगार आर्थी के साथ ही अब संध्या आर्थी और सैन आर्थी का भी लाइप प्रसारण आप देख पाएंगे वही एक फोन पर ड्यूटी पर तैनार ट्रैफिक करमियों के लिए पहुचेगा लंच पैकेट विवस्था लागू हो गई है ड्यूटी पर तैनार ट्रैफिक करमियों के लिए एक फोन पर अब लंच पैकेट पहुचेगा खाना खाने का बहाना बताकर ट्रैफिक कर्मी अब ड्यूटी पॉइंट से गायब नहीं हो सकेंगे जी हाँ इच्छुक यातायात कर्मी ट्रैफिक लाइन की मेस में कॉल पर लंच बुक करा सकेंगे HSBC ने दिया है 140 रुपय का टारगेट जी हाँ OLA Electric Mobility Share Price आप जा लिए तो कि OLA के Share के लिए पहली सलाह HSBC से आई है जिसने कवरेज की सुरुआज बाई रेटिंग 140 के टारगेट प्राइट के साथ की है तो आप चाहे तो इससे खरी सकते हैं 12% से अधिक चड़ चुका है आज भी OLA रॉकेट बना हुआ है और सुरुआती कारोबार में करीब 12% उचल गया है इसके लावा OLA के Share के लिए पहली सलाह HSBC ने दी है जिसने कवरेज में बाई रेटिंग 140 टारगेट प्राइस के साथ बताया है आज सुबा 121 रुपए पर खुला है चंद मिन्टो में 128 रुपए पहुच गया है यह कारा है कि ब्रोकरे ने एक नोट में लिखा है कि OLA ने जून ती माही में ना केवल सभी इलेक्ट्री दो पहिया वाहनों का 49% बेचा है बलकि बैट्री जाइद भारत में अधिकांस आवस्यक इलेक्ट्री विकल पार्ट्स बनाने का लक्ष भी रखा है OLA की बैट्री वेंचर भी सफल हो गया है OLA बाइक की कीमत पिलगातार भरती जा रही है उनके सेर बरते जा रहे है तो टार्गेट प्राइज 140 रखा गया है OLA एलेक्रिक मोबिल्टी सेर रॉकेट बना है चाहे तो आप इसको खरीच सकते हैं बात में अच्छा रिटर्न देगा लगिन ध्यान रहे हैं कि आपको ये एडवाईज नहीं दी जा रही है ये सिर्फ आपको जानकारी दी जा रही है अपने एक्सपर्ट से जानने के बाद ही इसमें खरीच दारी करिये का दोस्तो सकसेज श्टोरी जा लिए मोबाइल नहीं रखते करोणों का दान करते हैं जी हाँ 1.10 लाग करोणों पर इनके पास है आज भी त्याग राजन सादगी पूर्ण जीवन जीते हैं मोबाइल तक नहीं रखते हैं WFI अध्यक्ष संजय सिंग बोले विनेज कैसे 100 ग्राम से चूक गई सरकार जाज कराए तीन घंटे में तो अमन ने 4 किलो से जादा वजन घटाया था इस्टार रिसलर विनेज फोगाट ओलम्पिक में 100 ग्राम वजन बढ़ने से मेडल पाने से चूक गई विनेज को सिलवर मेडल देने की आजका को कोट आप और ब्रिटेशन फॉर स्पोर्स C.A.S. यानी खेल कोट ने खारिज किया है सो दोस्तों ये कुछ अपडेट था नई जानकारी थी आई होप कि आपको ये पसंद आया होगा विड़ो पसंद आया हो लाइक करिए सब्सक्राइब करिए हमारे साथ जुढ़िए ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए हम आपके फायदे की खबर देते हैं जिससे आपको फायदा हो जाए किसी नुकसान से आप बच सके तो ऐसी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं धन्यवाद